तुलसीदास जी कहते हैं, इस कलयुग में काशी रूपी kamdhenu का प्रेम सहित जीवन भर सेवन करना चाहिए। इस कलयुग में काशी रूपी kamdhenu का प्रेम सहित जीवन भर सेवन करना चाहिए। यह शोक, संताप, पाप और रोग का नाश करने वाली तथा सब प्रकार के कल्याणों की खान है। काशी के चारों ओर सीमा इस kamdhenu के सुंदर चरण हैं। स्वर्गवासी देवता इसके चरणों की सेवा करते हैं। यहाँ के सब तीर्थ स्थान इसके शुभ रंग हैं। नाश रहित अगणित शिवलिंग इसके रोम हैं। काशी का मध्य भाग अंतर्गृही इस kamdhenu का ऐन है, अर्थात गद्दी है। अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष ये चारों फल इसके चार थन हैं। वेद शास्त्रों पर विश्वास रखने वाले आस्तिक लोग इसके बछड़े हैं। विश्वासी पुरुषों को ही इसमें निवास करने से मुक्ति रूपी अमृतमय दूध की प्राप्ति होती है। सुंदर वरुणा नदी इसकी गल कंबल के समान शोभा बढ़ा रही है और असी नामक नदी पूंछ के रूप में शोभित हो रही है। दंडधारी भैरव इसके सिंह हैं। पाप में मन रखने वाले दुष्टों को उन सींगों से यह सदा डराती रहती है। लोलार्क अर्थात कुंड और trilochan एक तीर्थ इसके नेत्र हैं और कर्ण घंटा नामक तीर्थ इसके गले का घंटा है। मणिकर्णिका इसका चंद्रमा के समान सुंदर मुख है। गंगा जी से मिलने वाला पाप ताप नाश रूपी सुख इसकी शोभा है। भोग और मोक्ष रूपी सुखों से परिपूर्ण पंचकोशी की परिक्रमा ही इसकी महिमा है। दयालु हृदय विश्वनाथ जी इस kamdhenu का पालन पोषण करते हैं और parvati सरीखी स्नेहमयी जगजननी इस पर सदा प्यार करती रहती हैं। आठों सिद्धियां सरस्वती और इंद्राणी शची उसका पूजन करती हैं। जगत का पालन करने वाली लक्ष्मी सरीखी इसका रुख देखती रहती हैं। नमः शिवाय यह पंचाक्षरी मंत्र ही इसके पांच प्राण हैं। भगवान बिंदु माधव ही आनंद हैं।
पंच नदी पंचगंगा तीर्थ ही इसके पंचगव्य हैं। यहाँ संसार को प्रकट करने वाले राम नाम के दो अक्षर रकार और मकार इसके अधिष्ठाता ब्रह्म और जीव हैं। यहाँ मरने वाले जीवों का सब कुकर्म और कु, कुकर्म रूपी घास यह चर जाती है, जिससे उनको वही परम पद रूपी पवित्र दूध मिलता है, जिसको संसार के विरक्त महात्मा लोग चाह करते हैं। पुराणों में भी लिखा है कि भगवान विष्णु के संपूर्ण कला लगाकर अपने हाथों से इसकी रचना की है। हे तुलसीदास, यदि तू सुखी होना चाहता है तो काशी में रहकर श्री राम नाम जपा कर।